स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल साइंस्टोर टेकनोलजी में मैं अनफर्वेपुल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो कैमरा ट्यूस्टी में आज हम लोग बात करेंगे कैनन EOS R7 के बारे में जो की दूसरा हाइंड कैमरा है तो यहां पर यह समझ करेंगे जिसे कैनन को छोड़के आप फूजी में चले जाओ तो बात अलग है लेकिन जर्नली इस सो जादा उपर नहीं जा सते है ना सोनी में ना ना इकॉन में और यह समझे के लिए है यह है लोग बजट जिनका बजट बहुत लाखों में नी है मतलब आज के ताइम में अगर आप उस पैसे में नहीं खेल रहा है तो यह अच्छा है और वाइल डाइफ के लिए अच्छा है क्योंकि वाइल डाइफ में में कामरा फुल फ्रेम भी हो और आपने 70-200 लिया वही 70-200 मुल्टिप्ला हो जाता है 1.2 x 1.5 x अगर आप उसे क्रॉप में लगाते हो तो क अगर थोड़ा हाथ पहर आप मारो तो साएद एक लाग पर आप तच कर जाओ और इसको यूस में प्राइस के राओं फिटीन हंडड़ डॉलर तो इसमें आप देख सकते कि मतलब माइक्रोफोन के इंपूट है काफी चीज दिया गया है इसमें फंक्शनालिटी के मामले मे 526 तो सब के आसपास में मतलब रुख चुका था मतलब नाइकोन का एक ठ्वाय था जो तो यह मतलब एक मौडन सेंसर को दोबारा बनाया जाए और 32 मेगा पिसल तच करना थोड़ी बड़ी बात है क्योंकि ज्यादा कुछ है नहीं आपके पास अप्शन अभी और इसमें ड रीटेक नहीं होता जहां पर वहां पर लोग डुवल कार्ट स्लोट के लिए सीधे से बलते हैं चुप चाप सा पाई चालो हमको दो तो एक APS-C कैमरे में जो कि मतलब इस दाम में डुवल कार्ट स्लोट ढंग से यू अच्छ तू है यह बहुत अच्छी बात है क्योंकि का अच्छी आंगल LCD दे दिया गया है जो कि मतलब आजकल थैंक्फ़ली नॉर्मल होते जा रहा है आई बस भी दिया गया है जो कि मतलब R10 और R7 सबसे बढ़ा नतर है आई बस दे दिया गया है और यह एलेक्ट्रोनिक बॉस्ट के मामले में 30 fps तक जा सकते है यानि कि अच्छ नहीं होने वाला कि यह बहुत कच्रा है दूसरा वाला बहुत अच्छा यह नहीं होगा यह बात एकदम समझ लीजए कि इसको बाकी सबके इर्द गिर्द में देखें कि तब समझा और 30 fps मतलब चांसे बहुत अच्छा है कि आपको एक पर्फेक्ट शॉट मिल जाए 4K 60 नो साथ है कि आप क्रॉप कर सकते हो 1.6 उसके अंदर 1.8 उसके अंदर क्रॉप कर सकते हैं तो मतलब समझे आपका लेंस बहुत जूम हो जाएगा और 4K 4K रहेगा तो यह बात समझना ज़री कुछ-चुछ किसमें बहुत फादेमन साबित हो सकता है जहां पको बार-बार वाइ यह 10 Gbps मतलब पता निकिस क्या फूक के उसका नामिंग स्टेंडर किया गया दो-तीन बार रिवाइट किया गया तो अपसेंस नहीं बता तो सिधा समझे यूसबी 3.5 Gbps होता बेसिक और उपर वाला थे 10 उससे और उपर वाला थे 20 यह 10 वाला यानिकि बहुत अच्छा है म अगर इसमें कार्ड अच्छा से लगता है कार्ड चलता है आपका ड्राइवर और सब सही से काम करता तो इसी से फाइल आप कॉपी-पेश्ट कर सेता है को कार्ड रिडर अर नहीं खरीदना पड़ेगा यह काफी मतलब छोटा सा एड़-उन है लिगन काफी फाइदा होगत केमरा कंपणी कब से कर रहे है चाहिए वो सोझी हो चाहिए नाइकोन और चाहिए वो कैनन खुद ही क्यों ना हो लेकिन एक होता है क्लेम करना एक होता है उस पर फॉर्फ़रमेंस को रियल वर्ल्ड में डिलीवर खर पाना जैसे कि बहुत सारा पूराना पेनस्वान पेनन लेकिन कोई यूज निं करता था, क्यों नहीं करता था? और अच्छा डिलीवर्य नहीं होता था यह समझना बहुत रही है, परफॉर्मेंस एक होता है क्लेम कर देना पेपर में कि आपने लिख दिया 30 है गफर अब्लीव बेशिकष बुदर कण रपा नहीं हमा अंधुर। तो यह समझना बाँ जर रही नुक्त होता, यह समझना बहुत पर्फॉर्मेंस के मामले में बहुत अच्या हुए तो ये एकदम समझे, APS-C सेग्मेंट पे इतना भरोसे मंद ऑटो-फोकस जिसमें बॉस्ट भी अच्छा हो, सब्जेक्ट ट्रेकिंग भी अच्छा हो, रिलाइबिलिटी हाई हो, क्योंकि कोई भी कैमरा अभी नहीं बनने वाला कि आप उसे खीच रहे हो और वो कभी भी जो की समझ लिए जनुली काफी अच्छा है मतलब A7 Mark 4 से अच्छा है और 30 एलेक्ट्रोनिक पे चला ज़ता है जो की मतलब काफी अच्छा है तो हिसाब प्रीबस्ट का अप्शन दिया गया है कि अगर आप मतलब आप प्रोसेस कि अच्छा है यह हो आप इसको मुझे खीच निख चुका रहता है तब तक 0.5 सेंड निकल चुका रहता है यह बहुत प्रेस करते हैं यह निकालना बफर सुरू कर देता है और जैसे आप प्रेस करते तो पहले का कुछ पॉंट फॉंट प्रेस के बीच में एक कुछ-कुछ के इसमें बहुत खायदिमा इसलिकर है पर्फॉंट के मामले में नहीं बात करना और इसका सबसे बड़ा बज़ी है कि आप इस पर्फॉंट में भरोसा कर सेते हैं क्लेम करने का बोला है बहुत पहले से माइक्रोफोर थाड आ रहे हैं जो हम 30 fps कर देंगा 50 50 fps कर देंगे लेकिन आधा टाम में फोकस नहीं रहेगा आधा टाम में अवरहीट हो जाएगा आधा टाम में यह होगा वो होगा यह समझने सब्सक्राइब पर्फॉंट के वामले में चुप चाप से यह कैमेरा खरी दिक्कत नहीं होने वाला तो बात बनता है घुम पिर के दूर दूर तक चाहिए वो सोनी हो चाहिए वो नाइकॉन हो चाहिए वो कैनन हो चाहिए पूराना DSLR सीरीज में कुछ नहीं है इसके आसपास आता है यह बात समझा नहीं क्योंकि यह दिक्क सको उठाके जो सीधा डाल दिया है वह बहुत ज्यादा होर्समान मतलब समझे आ अगर आप 32 मेगा पिक्सल का इंजोई करना चाहते है तो रिजॉल्विंग पावर होना चाहिए और लेंस में होना चाहिए लेंस अगर शार्प नहीं है वो सेंसर का रिजॉल्विशन सिर्फ आपका फाइल बढ़ाएगा फील नहीं आईगा और मतलब समझे लेंस सबसे ज प्रेम लेना ही फाइदे बन रहेगा क्योंकि अभी वह वह रिजॉल्विंग पावर की 32 मेगापिक्सल है और आपको लगे कि नहीं आपको रिजॉल्विंग पावर होना चीछ तो बहुतार है इसमें आपका हर मामले में कहाएज़ आपका हाइंड आर्मांट लेंस में पा फाइदा नहीं पड़ेगा और यह प्रोफेशनल के लिए बैककप के तौर पर इस्तमाल करें होता है एक्यूपमेंट है खराब होता है लटकता है और यह बैटरी भी सपोर्ट करता है अपने फुल फ्रेम वाले ब्रदरन से तो देख सकते हैं अगर आपके उसमाली वही बैटरी वाला सिस्टम है फुल फ्रेम रखे हुए तो इसको एस बैककप सूट करना बहुत असान हो जाएगा और प्रो श्टर्टर लेवल प्रे जानि कि जो फुल फ्रेम का बज़ेट नहीं लेना चाते हैं और इसमें आप अराम से फुल फ्रेम का ले जाएगा लंस का बहुत भागता रहता कभी सवस्तानी होता तो इस मामले में यह बहुत अछा स्वाइब कर सकते हैं लेकिन एक च वही बेचता है, चाहे वह फुल फ्रेम कैमरा हो, चाहे वह नाइकॉन हो, चाहे वह एपल हो, चाहे वह दूसरी कंपणी हो, तो यह समझ लिए कि अगर वह कुछ बोलता है तो उसकी बात में थोड़ा वजन होता है, शीरियस वाला, और उनका क्लेम है कि उन्होंने एक नया प बढ़ जाएगा, और कंपणी क्लेम मुझ खोल के करेंगा, चुकि वह कंपणी पास एक्स्पिरियंस है, फुल फ्रेम का भी कि सीधा सीधा फोटो में वह बीट कर देंगे, सीधा सीधा नहीं, सीधा सीधा जनुनली इतना रहेगा, उनका टार्गेट पॉइंट है 2024 तक पे कैमरा सेंसर भी अलमुस्ट एक ताइम स्टैंगनेंट हो गया लेकिन जब बैक साइड आलूमिनेटर्ड टेकनोलजी इस्तमाल होना रहेगा, एक पूरा स्टॉप आगया नॉइस पर्फोर्मेंस का वैसे इसमें भी बात हो रहा है कि दो-तीन स्टॉप डायमिक रेंज इसलिए समझें मोबाइल, APS-C, FULL-FRAME, इसलिए में हमें सम्झें फूल-FRAME के वीचे बाता है कि फूल-FRAME का फील है जो हर को बनाता है अच्छा अब समझ में आया कि लो क्यों बनाते हैं अच्छा अब समझ में आया कि जाके आरी 65-millimeter क्यों बनाता है तो एक समाझना जरूर और सोनी वाला वो पेटेंट वाला बात अगर सही है तो अच्छली थपड़ मार देगा इस कैमरे को तो सांधानी बरते हैं मतला एक्सपेक्टेशन थोड़ा रिजनेबल रख के घुशिएगा और प्लीज मतब कि लेंगे मत एक्सपर्ट कीज़गा कि आपको 32 वाली फीलि अच्छा लगा नहीं पसंद आए कोई बात नहीं आप डिसलेक दवा सकते हैं मैं कौनगा डीसलेक दो बर तो माएं उससे मुझे पता चले हो कितना पसंद हुआ है मैं आप से कहूंगा कि कॉमेंट लिख है मैं हर कॉमेंट को पढ़ने कोशिश करता हूँ आप से कहूंगा सब्सक्राइब कीजिए बेल दबाई यारा फ्री हैं तो आप नेरा वीडियो देखा जानके मुझे बहुत खुशी हुई धन्यवाद